नमस्कार दोस्तों, welcome to effective study, this is Dharmendra Gaur. आज हम बात कर रहे हैं कि कोविड 19 के coronavirus के छह नए सिम्टम्स जो है वो CDC द्वारा दर्शाए बताए गए हैं। नए सिम्टम्स क्या हैं? आज जब मैं ये वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस समय coronavirus के दुनिया भर में 30 लाख से भी ज्यादा केसेज हो चुके हैं, जहां 2 लाख से अधिक लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और जबकि 9 लाख से अधिक लोग वहां पर ठीक भी हो चुके हैं। तो ऐसे में ये जरूरी बनता है कि coronavirus के जो सिम्टम्स हैं वो लगातार बदल रहे हैं, वायरस अपने आप को म्यूटेंट कर रहा है, तो क्या इसके कारण हैं और क्या वो नए लक्षण हैं जो हम देखेंगे। ये न्यूज है, इस समय ठंड लग रही हो तो हो सकता है आपको कोरोना, यानी कि इसमें एक लक्षण ये भी है कि आपको ठंड भी लग सकती है। तो अमेरिकी हेल्थ एजेंसी है एक CDC, उसके द्वारा ये नए लक्षण बताए गए हैं। देखिए CDC क्या है। CDC यानी कि Centers for Disease Control and Prevention, CDC यानी कि Center for Disease Control and Prevention. ये जो है अमेरिका की एक हेल्थ एजेंसी है जो कि महामारियों पर या अन्य बीमारियों पर नियंत्रण रखती है। और इसका जो फॉर्मेशन है वो 1946 में हुआ था, जुलाई 1 1946 में, यानी कि ये डब्ल्यू एच ओ से भी पुरानी एक संस्था है। इस समय अगर देखे जाए तो अमेरिका में coronavirus के अधिक केस हैं, तो डब्ल्यू एच ओ से ज़्यादा डेटा CDC के पास है। अगर देखें इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो अटलांटा में है। अमेरिका की राज्य है एक जॉर्जिया, उसकी कैपिटल है अटलांटा, और इसके जो डायरेक्टर हैं वो रॉबर्ट आर रेडफील्ड है। तो देखिए इसके छह नए सिम्टम्स की बात करें, पहले तो जो पुराने मुख्य लक्षण थे वो क्या थे। सबसे पहले तो फीवर यानी कि बुखार आना, खांसी होना, है ना, विशेषकर सूखी खांसी होना और सांस लेने में तकलीफ होना। तो ये तीन लक्षण जो है वो पहले मुख्य रूप से थे, लेकिन अब इनमें छह नए लक्षण जोड़े गए हैं। कौन कौन से? एक तो ठंड लगना, दूसरा ठंड लगने के साथ हो सकता है आपको कपकपी आए, तीसरा मांसपेशियों में दर्द हो सकता है, चौथा सिर में दर्द, पांचवा गले में खराश और छठवां सबसे महत्वपूर्ण स्वाद और गंध का एहसास न होना। हालांकि चाइना में जब शुरुआत में काफ़ी सारे मरीजों ने बताया था इसके बारे में, लेकिन इसको सीरियसली नहीं लिया गया। तो स्वाद और गंध का एहसास नहीं होना ये भी एक लक्षण है। और ये जो लक्षण है वो संक्रमित होने के 2 से 14 दिन के अंदर अंदर दिखाई देने लगते हैं, यानी कि कम से कम 2 दिन और अधिकतम 14 दिन के अंदर अंदर ये जो है वो लक्षण दिखाई देने लगते हैं मरीज के अंदर। तो ये छह नए लक्षण इसमें जोड़े गए हैं, तीन ये पहले थे। तो आज की डेट में वर्तमान में 9 नए लक्षण हैं। अगर ये नए लक्षणों को मिलाकर इन कुल 9 सिम्टम्स में से अगर कोई सिम्टम्स आपको किसी में भी या स्वयं में दिखता है तो आप जो है वो मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। और बात यदि हम करें कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार और इंडिया के अनुसार क्या लक्षण होंगे, तो देखिए भारत जो है वो जनरली डब्ल्यू एच ओ के नॉर्म्स को फॉलो करता है, क्योंकि CDC एक अमेरिकी संस्था है। हालांकि CDC की जो है वो काफ़ी महत्ता है, तो CDC के जो लक्षण सुझाए गए हैं उन पर डब्ल्यू एच ओ भी ध्यान देगा और हो सकता है अगले एक हफ्ते के अंदर डब्ल्यू एच ओ और बाकी दुनिया भी इन लक्षण को फॉलो करने लगे। अब बात करते हैं देखो डब्ल्यू एच ओ की, तो सबसे पहले डब्ल्यू एच ओ के बारे में जान लीजिए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। टेड्रस अधानोम इनके मुख्य हैं इस समय, और इसका मुख्यालय अगर हम बात करें तो स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है और इसका जो फाउंडेशन है वो सात अप्रैल 1948 को हुआ था, जबकि CDC का कब हुआ था? एक जुलाई 1946 को, ठीक है ना। तो उसके दो साल बाद, लगभग दो साल बाद जो है वो डब्ल्यू एच ओ का फॉर्मेशन हुआ है। और इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसमें यूनाइटेड इकोनॉमिक्स और सोशल काउंसिल है यूएनईएससी, ठीक है ना। और अगर बात करें हम ministry of health and family welfare government of India की, यानी कि इंडिया की जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। और अगर बात करें इसके ऑफिस होल्डर की तो वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन सिंह इसके ऑफिस होल्डर हैं। अगर हम बात करें इनके अकॉर्डिंग मुख्य लक्षण क्या हैं तो डब्ल्यू एच ओ और इंडिया के अकॉर्डिंग मुख्य लक्षण देखो बुखार, थकान और सूखी खांसी। देखो जबकि अपन ने CDC के अकॉर्डिंग जो मुख्य लक्षण देखे थे उनमें बुखार था, सूखी खांसी थी, लेकिन थकान नहीं था उनमें, थकान के बजाय वहां पर दिया था सांस लेने में तकलीफ। तो जो कि डब्ल्यू एच ओ और इंडिया के अकॉर्डिंग ये जो है वो मुख्य लक्षणों में शामिल नहीं किया गया है, उसको अन्य लक्षणों में शामिल किया गया है, ठीक है ना। ये मानते हैं कि अट्ठासी परसेंट मरीजों में बुखार रहेगा, यानी कि ज़्यादातर में बुखार रहेगा, और दूसरा सिम्टम्स सूखी खांसी रहेगी ज़्यादातर लोगों में, और तीसरा थकान हो सकती है। हालांकि CDC जो है वो थकान वाले सिम्टम्स को मान्य नहीं करता है, ठीक। तो ये जो चीज़ें हैं, और इसके अलावा अन्य लक्षण इसमें शामिल किए गए थे, सांस लेने में तकलीफ, शरीर व जोड़ों में दर्द, गले में दर्द, नाक बहना और डायरिया। और CDC थकान और साथ ही साथ नाक बहने को भी और साथ ही साथ डायरिया को भी जो है वो मुख्य लक्षणों में नहीं मानता है, खासकर नाक बहने को तो वो अब तक इन लक्षणों में काउंट नहीं करता है CDC. तो ये बेसिक डिफरेंस है। तो डब्ल्यू एच ओ इंडिया लगभग एक ही चीज़ों को फॉलो करते हैं, लेकिन अब CDC ने जो नए सिम्टम्स बताए हैं उन पर भी ध्यान दिया जाएगा, उनको भी इनमें जोड़ा जाएगा जहां तक है। तो डब्ल्यू एच ओ ने जो है वो फरवरी माह में, डब्ल्यू एच ओ ने जो लक्षण हैं वो कैसे डिसाइड किए थे, फरवरी महीने में जब चाइना में बहुत अधिक फैला हुआ था उस समय उसने चाइना के लगभग पच-, पचपन हजार से अधिक यानी कि लगभग छप्पन हजार मरीजों पर अध्ययन किया था और उसके अकॉर्डिंग इस लक्षण जो है वो तय किए गए थे। तो दोस्तों होप सो आज की वीडियो में आपने काफी कुछ सीखा होगा। अगर आपने पूरा वीडियो ध्यान से देखा है तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट में दीजिए कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थापित है, लंदन, वॉशिंगटन, जिनेवा और पेरिस, ठीक है ना। तो किस शहर में, किस देश में स्थापित है मुझे कमेंट में आप जरूर बताइए। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए। इसी प्रकार इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आते रहेंगे हम। Thanks to watch. जय हिंद, जय भारत।